मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम की जानकारी आप जानना चाहते हैं, हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।
बंगाल में बाढ़ का अलर्ट, जाने झारखंड समेत राज्य में भारी बारिश की क्या है वजह। आपको बता दें, भारी बारिश के बीच बंगाल की खाड़ी पश्चिम बंगाल सरकार ने राज्य के सात जिलों में बाढ़ की चेतावनी जारी की है। हुगली के कुछ हिस्सों में साथ साथ हावड़ा में अमाता और उदय नारायणपुर में बाढ़ आ सकती है। निचले इलाकों में येलो अलर्ट है। आइए जानते हैं मानसून की वापसी के टाइम इन दिनों बारिश का क्या कारण है। दक्षिणी पश्चिमी मानसून की वापसी शुरू हो गई है। पाँच अक्टूबर 2023 को दक्षिण पश्चिम मानसून समेत राजस्थान, उत्तर भारत के कुछ हिस्सों में वापस चला गया है। इसके साथ ही आईएमडी ने बताया कि 15 अक्टूबर तक तय समय में देश के सभी हिस्सों में मानसून की वापसी का अनुमान है। हालांकि अक्टूबर के पहले हफ्ते में कई राज्यों में तेज बारिश हो रही है। झारखंड में लगातार भारी बारिश के बीच पश्चिम बंगाल सरकार ने राज्य के कई जिलों में बाढ़ की चेतावनी जारी की है। उत्तर भारत में उमस भरी गर्मी के बाद अब सुबह के समय हल्की ठंडी का एहसास होने लगा है। इस बीच मौसम विभाग ने देश के कई राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने माने तो 6 अक्टूबर तक उत्तर प्रदेश समेत देश के कई राज्यों में भारी से बहुत भारी बारिश होने का अनुमान है। इस दौरान मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, केरल और महाराष्ट्र में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक आज यानी छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। इस दौरान यहां बिजली गिरने के साथ आंधी भी चल सकती है। स्काईमेट वेदर की रिपोर्ट के मुताबिक पूर्वी यूपी, बिहार, झारखंड, उत्तरी छत्तीसगढ़, ओडिशा, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, पश्चिम असम और मेघालय में हल्की बारिश हो सकती है। लखनऊ, उत्तर प्रदेश में मानसून विदा हो चुका है, लेकिन झारखंड और पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में मौसमी दबाव देखने की वजह से और बनने की वजह से पूरे उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से मौसम करवट लेगा। इस वजह से पूरी यूपी में पाँच अक्टूबर तक भारी बारिश होने का अलर्ट जारी किया गया है। हालांकि लखनऊ मौसम केंद्र की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक पाँच अक्टूबर तक भारी बारिश होगी। इसकी वजह यह है कि झारखंड और पश्चिम बंगाल के क्षेत्र में दबाव बना हुआ है, जिसकी वजह से मौसम प्रभावित होगा। चौबीस घंटे के अंदर यह दबाव उत्तर प्रदेश को प्रभावित करेगा और उत्तर प्रदेश में अगले दो दिनों तक भारी बारिश होगी। मौसम केंद्र ने बताया है कि अचानक पश्चिम बंगाल और झारखंड के दबाव क्षेत्र बनने की वजह से बारिश होगी, जिसमें तापमान में गिरावट होगी। अगले तीन दिनों तक एक दो डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान गिर सकता है, जबकि न्यूनतम तापमान स्थिर रहने का पूर्वानुमान है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।